गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो 15 मार्च से लेकर के 25 मार्च तक जो भी सीबीटी फर्स्ट ईयर इलेक्ट्रिशियन का जो एग्ज़ाम हुआ है, उसमें जो भी क्वेश्चंस पूछा गया है उस क्वेश्चंस को हम देखने वाले हैं। क्योंकि इससे पहले हम पहले जो है प्रीवियस पार्ट में यानी प्रीवियस वीडियो में हमने एक वीडियो डाला था, उसी का जो ये सेकेंड पार्ट बचा हुआ जो है कुछ और भी क्वेश्चन था, तो उसको हम ये दूसरे पार्ट में जो है ना डाल रहे हैं, जो विभिन्न विद्यार्थियों के द्वारा संग्रह किया गया प्रश्न है। तो चलिए इस वीडियो को आप लोग स्किप ना करें और इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देख के जाए कि जो भी प्रश्न पूछा जा रहा है, जो हम ये वीडियो डाल रहे हैं, यही प्रश्न पूछा जा रहा है। क्योंकि जो भी विद्यार्थी एग्ज़ाम दे करके निकल रहे हैं, हम उनसे जो है ना ये सब क्वेश्चन उससे मंगवा रहे हैं कि कैसा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तुम क्वेश्चन पूछो। तो अलग-अलग विद्यार्थियों के द्वारा जो प्रश्न हमारे पास आ रहा है, हम उसी को आपको कलेक्ट करके एक निचोड़ आपके सामने तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। तो आप लोग यदि ये जो दो वीडियो हम डाल रहे हैं, एक इससे पहले वीडियो डाले हैं और एक अभी जो ये डाल रहे हैं, इस दोनों को यदि वीडियो को आप देख लेते हैं तो आप पास ज़रूर हो जाएंगे ये सीबीटी एग्ज़ाम में, चूँकि वही रिपीटेड क्वेश्चन हो रहा है। ठीक है, तो चलिए बिना देर किए हुए हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो जैसा कि क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि ब्रिटानिया टी जोड़ का क्या उपयोग है, यानी ब्रिटानिया टी जोड़ का उपयोग क्या है, ये क्वेश्चन पूछा गया था आपके एग्जाम में। तो ब्रिटानिया टी जोड़ का उपयोग है, हम लोग क्या करते हैं सिरोपरी लाइन में, यानी हम लोग ब्रिटानिया टी जोड़ का उपयोग यही करते हैं, सिरोपरी लाइन में सेवा जुड़ाव हेतु जोड़ना, यानी tapping the service connections from overhead line से। तो ये ऑप्शन नंबर आप डी क्या है इसका सही है। ठीक है, चलिए फिर नेक्स्ट नंबर देखिए क्वेश्चंस कैसा पूछा गया था। जैसा कि आप लोग क्वेश्चंस को देख पा रहे होंगे, पूछा था मोटराइज छेनी का क्या यूज है। एक मोटराइज छेनी होता है या चीजल होता है, उसका यूज पूछ रहा है। तो मोटराइज छेनी का उपयोग हम लोग क्या करते हैं कि making rectangle hole in wooden, यानी लकड़ी में आयताकार छेद करना। यदि हमको लकड़ी में आयताकार छेद करना हो तभी हम लोग क्या करते हैं, मोटराइज छेनी का उपयोग करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सही है। ये भी क्वेश्चन आपके पूछा गया था सीबीटी एग्जाम में। फिर देखिए उसके बाद ये जो देख रहे हैं ये चौदह नंबर, जैसा कि यहाँ है, भारी भार उठाने और स्थानांतरित करने के लिए किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? भारी भार उठाने और स्थानांतरित करने के लिए किस पद्धति का उपयोग किया गया, किया जाता है? ये भी क्वेश्चन पूछा गया है सीबीटी एग्जाम में। चलिए इसका एक आंसर जान लें। तो इसका आंसर होगा crane and crane and sling. Crane and sling भारी भार उठाने के लिए करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी भी सही है। क्योंकि ऑप्शन भी चेंज नहीं होता है, जो क्वेश्चन है हूबहू यही क्वेश्चन आता है, आ रहा है, और ऑप्शन भी इसका कहीं चेंज नहीं हो रहा है। तो चलिए देखिए, एल्युमिनियम चालक की चालकता का क्या मान है? एल्युमिनियम चालक की चालकता का मान पूछा था आपके एग्जाम में। तो एल्युमिनियम चालक की चालकता होता है पैंतीस, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव मोह पर मीटर, जो ये ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्या है, सही है। उसके बाद नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन पूछा था कि प्रतिरोधकता की इकाई क्या है? प्रतिरोधकता की इकाई क्या है, यानी प्रतिरोधकता का मात्रक पूछा गया था। तो प्रतिरोधक की मात्रक जो होता है ओम पर मीटर होता है, ओम, ओम मीटर होता है, सॉरी ओम मीटर होता है, जो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या है, सही है। उसके बाद चलिए क्वेश्चन पूछा गया था संधारित्र की इकाई क्या है? संधारित्र यानी कैपेसिटेंस का यूनिट पूछा गया था। तो कैपेसिटेंस का यूनिट होता है फैराड, जो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी क्या है, सही है। नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट ये क्वेश्चन पूछा गया था कि एसी समानांतर परिपथ में प्रेरकत्व का पारस्परिक क्या है? प्रेरक, प्रेरकत्व का पारस्परिक पूछा गया है, reciprocal of inductance in AC parallel circuit में। तो उसके लिए होता है, ये आप जो है ना ससेप्टेंस देख रहे हैं, ये ससेप्टेंस उसका क्या होता है, एसी पैरेलल सर्किट में उसका रिसिप्रोकल होता है, जो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी सही है। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। उसके बाद चलिए पूछा गया था बैटरी की क्षमता कैसे बताई जाती है, यानी कि बैटरी की क्षमता को हम किस में मेजर करते हैं, यानी मापते हैं, या इकाई क्या होता है, तो वो एम्पियर आवर होता है बैटरी की क्षमता। बैटरी की क्षमता को हमेशा एम्पियर आवर में मेजर किया जाता है, तो ये ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। उसके बाद चलिए, ये उसके बाद पूछा था पृथ्वी प्रतिरोध परिरक्षक किस सिद्धांत पर काम करता है, यानी आपको क्या करना है, ये जो है ना यहाँ पे पूछ रहा है कि अर्थ रेसिस्टेंस टेस्टर जो है ना किस प्रिंसिपल पे काम करता है, पृथ्वी प्रतिरोध परीक्षण किस सिद्धांत पे काम करता है। तो इसके लिए आप याद रखिएगा, एक होता है, इसके लिए आप आंसर याद रखिएगा, इसके लिए होता है विभव पतन विधि, है ना, विभव पतन विधि याद रखिएगा, विभव विभव पतन विधि, विभव पतन विधि, यानी इसी प्रिंसिपल पे ये काम करता है। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, विभव पतन विधि, ये याद रखना है आप लोग को। चलिए नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन से देखते हैं। उसके बाद ये क्वेश्चन, चलिए ये देखिए यंत्रों में संवेदनशीलता की इकाई पूछ रहा है, यंत्रों में संवेदनशीलता की इकाई पूछ रहा है। यंत्रों में संवेदनशीलता की इकाई होता है ओम पर वोल्ट, ठीक है, ओम पर वोल्ट होता है यंत्रों में संवेदनशीलता की इकाई, जो ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। उसके बाद चलिए, उसके बाद चलिए ये पूछा था कि ट्रांसफार्मर कोर में स्टील और सिलिकॉन स्टील की संरचना क्या है। देखिए ट्रांसफार्मर कोर में जो है ना स्टील और सिलिकॉन स्टील की संरचना क्या है, यानी कि हम लोग कितना स्टील लेते हैं और कितना सिलिकॉन स्टील लेते हैं उसका परसेंटेज बताना है। तो हम लोग स्टील लेते हैं तिरानवे प्रतिशत, जबकि सिलिकॉन स्टील लेते हैं सात प्रतिशत, जो ऑप्शन नंबर आपका क्या है सी सही है। उसके बाद चलिएगा, उसके बाद चलिए ये कुछ WCS का पार्ट है। देखिए ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था कि WCS का, ये WCS का ये भी पार्ट पूछा गया था। देखिए कि इनमें से मूलभूत इकाइयाँ कौन सी है, यानी मूलभूत इकाइयों की बात पूछा जा रहा है कि फंडामेंटल यूनिट कौन कौन से हैं। तो फंडामेंटल यूनिट हमारा होता है लेंथ, मास और टाइम, यानी कि लंबाई, द्रव्यमान और समय फंडामेंटल यूनिट होए, जो ऑप्शन नंबर बी मेरा क्या है सही है। उसके बाद चलिए क्वेश्चन पूछा था कि एम के एस प्रणाली में एम अक्षर क्या दर्शाता है। देखिए एम के एस प्रणाली में एम अक्षर आपको क्या दर्शाएगा, तो एम के एस प्रणाली में एम दर्शाता है मीटर को, तो यह ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा बी सही है। उसके बाद चलिए, उसके बाद ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव सिक्स दशमलव भिन्न को प्रतिशत में बदलना है, ये दशमलव में दिया हुआ है, अब इसको प्रतिशत में बदलना है। तो प्रतिशत में बदलने के लिए हम क्या करते हैं, इसको ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव सिक्स को हम क्या करेंगे एक सौ प्रतिशत से गुना कर दीजिए, वो ऑटोमेटिक प्रतिशत में बदल जाएगा। जब आप इसको गुना करेंगे तो ये आपका आएगा पैंतालीस पॉइंट सिक्स प्रतिशत। तो ये देखिए पैंतालीस पॉइंट सिक्स प्रतिशत कहाँ, ये ऑप्शन नंबर ए आपका क्या ये सही है, ठीक है, ये भी पूछा गया आपके एग्जाम में। उसके बाद चलिए एक क्वेश्चन नेक्स्ट ये भी आया था आपके एग्जाम में कि किसी पदार्थ के द्रव्यमान तथा प्रति इकाई आयतन को क्या कहा जाता है। किसी पदार्थ के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को हम लोग क्या करते हैं, उसका घनत्व कहते हैं। यानी ये डेंसिटी इज इक्वल टू होता है, डेंसिटी इज इक्वल टू होता है मास बटे वॉल्यूम। तो ये ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा, सी सही होगा। उसके बाद चलिए क्वेश्चन पूछा था कि ऊष्मा की एसआई इकाई क्या है, ऊष्मा की एसआई इकाई। तो देखिए ऊष्मा की जो एसआई इकाई होता है वो कैलोरी होता है, जो ऑप्शन नंबर ए सही है। जो कोई विद्यार्थी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि आपको कोई भी न्यू अपडेट जो भी आएगा ITI से संबंधित आपको इन्फॉर्मेशन मिलते रहे। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं और कौन-कौन क्वेश्चन आया है। पानी की वो विशिष्ट ऊष्मा का मान क्या है, पानी के विशिष्ट ऊष्मा का मान बताना है कि पानी की विशिष्ट ऊष्मा का वैल्यू कितना होता है। तो ये याद रखिएगा पानी की विशिष्ट ऊष्मा एक होता है, जो ऑप्शन नंबर डी सही है। ये भी आपके एग्जाम में, सीबीटी एग्जाम में पूछा गया था। नेक्स्ट देखिएगा, फ़ारेनहाइट स्केल में पानी का क्वथनांक कितना होता है, यानी बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है फ़ारेनहाइट में। तो फ़ारेनहाइट में याद रखना है कि 212 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, जो ऑप्शन नंबर ए सही है। उसके बाद नेक्स्ट हम देखिएगा क्वेश्चंस। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आया था कि कौन सा बहुत अच्छा कंडक्टर है, आपके एग्जाम में पूछा गया है। बहुत अच्छा कंडक्टर जो है ना, यहाँ इस चारों ऑप्शन में हम लोग कॉपर को देखेंगे कि बहुत अच्छा कंडक्टर, जो ऑप्शन नंबर ए सही है। फिर अगेन चलिए, फिर ये क्वेश्चन आया था आपके एग्जाम में, the expression of WAN, WAN का फुल फॉर्म पूछा गया था वैन, तो वाइड एरिया नेटवर्क होता है, वाइड एरिया नेटवर्क, जो ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट चलिए, उसके बाद आया था कि इनमें से किस मिश्र धातु का उपयोग विद्युत बल्ब के फिलामेंट बनाने में किया जाता है। इनमें से किस मिश्र धातु का उपयोग विद्युत बल्ब के फिलामेंट बनाने में किया जाता है, तो आपको मालूम हो ही होगा कि हम टंगस्टन जो है ना, टंगस्टन का उपयोग विद्युत बल्ब के फिलामेंट में करते हैं। तो ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। नेक्स्ट समझिएगा, फिर एक आया था कि पानी का क्वथनांक क्या होता है, पानी का क्वथनांक, तो आपको पता है कि पानी का क्वथनांक 100 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, जो ऑप्शन नंबर सी सही है। उसके बाद तो चलिए यही क्वेश्चन जो है ये पार्ट वन और पार्ट बी करके हम आपको बता दिए हैं, यानी 15 से लेकर के 15 मार्च से लेकर के जो 25 मार्च तक क्वेश्चन पूछा गया है, हम इसको जो है ना कवर किए हैं पार्ट वन और पार्ट टू के रूप में। तो इसको, इस वीडियो का लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। जो कोई विद्यार्थी अगर अभी तक नहीं देखे हैं या जिसका एग्ज़ाम 26 को होने वाला है, 26 मार्च को, वो ज़रूर इस वीडियो को देख करके।